हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि 2023 में आप सभी का बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। फ्रेंड्स, इस समय आप सभी का अर्धवार्षिक परीक्षा चल रही है। फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे अर्धवार्षिक परीक्षा का जो कक्षा 10 है, इसमें हिंदी का पेपर देखेंगे। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न पत्र को आप ध्यान से देखें और अपना अनुमान लगाएं कि इस प्रश्न पत्र में से आपको कितने प्रश्न आ रहे हैं। और फ्रेंड्स, इसको देखने के बाद आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में किस लेवल का प्रश्न आता है। और संभावित है कि इस प्रश्न पत्र से हिंदी में आपका 2 से 4 नंबर का प्रश्न बोर्ड के एग्ज़ाम में भी आने की संभावना है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न पत्र को आप ध्यान से देखिए। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यह अर्धवार्षिक परीक्षा है जिसमें समय मिला था 3 घंटा, ठीक है, और यहाँ पे पूर्णांक दिया गया था 70 नंबर। फ्रेंड्स, इसमें जो 20 नंबर का है आपको बहुविकल्पी प्रश्न पूछा गया था और 50 नंबर का आपका लिखित प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। आप इस नोट को आप ध्यानपूर्वक पढ़ सकते हैं। तो चलिए हम सीधे क्वेश्चन को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे खंड क है जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्न है, जिसमें कितने प्रश्न है, 20 प्रश्न है और आपका एक प्रश्न जो है 1 नंबर का है। देखिए फ्रेंड्स, आपको जो पहला प्रश्न पूछा गया था कि हिंदी की प्रथम कहानी है, इसमें 4 ऑप्शन है। जैसे पहला ऑप्शन था कफन, दूसरा ऑप्शन है ममता, तीसरा ऑप्शन इंदुमती और चौथा ऑप्शन आपका दिया था इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, ये जो प्रश्न पत्र है आपका अभी वर्तमान में हो चुका है, ठीक है। तो देखिए, इसमें से आपका राइट आंसर होगा इंदुमती, यानी हिंदी की प्रथम कहानी क्या है, इंदुमती। आपका अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी शुक्ल युग की पत्रिका है। यह आपके सामने 4 ऑप्शन था। पहला ऑप्शन था आपका हंस, दूसरा था चांद, तीसरा था विशाल भारत, चौथा था छाया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है हंस। चलिए अगले प्रश्न पत्र को देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। त्याग पत्र के लेखक का नाम है, इसका ऑप्शन 4 है जैनेन्द्र कुमार, प्रेमचंद्र, जयशंकर प्रसाद या अमृतलाल नागर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था जैनेन्द्र कुमार। आपका अगला सवाल कि सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं, तो इसका आपका ऑप्शन है महावीर प्रसाद द्विवेदी या प्रेमचंद्र, बालकृष्ण भट्ट या रामचंद्र शुक्ल। तो फ्रेंड्स, जो स-, सरस्वती पत्रिका के जो संपादक हैं वह महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आपका अ होगा। आपका अगला सवाल, कामया कामायनी महाकाव्य की रचयिता है। फ्रेंड्स, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि हर साल बोर्ड के एग्जाम में ये कामायनी या जयशंकर प्रसाद से संबंधित आपके रचयिता पूछ लिया जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जयशंकर प्रसाद। आपका अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स, अनामिका के रचयिता है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया था निराला, महादेवी वर्मा, अज्ञेय या सुमित्रानंद पंत। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा निराला। आपका अगला सवाल है, जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बताना था आपको जयशंकर प्रसाद की रचना कौन सी इसमें से नहीं है। तो ऑप्शन था आंसू, लहर, झरना, यामा। तो फ्रेंड्स जयशंकर प्रसाद की जो रचना है आंसू है, लहर है, झरना, ये तीनों जो लिखा गया है जयशंकर प्रसाद की रचना है, जबकि जो यामा है आपकी जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर यामा होगा। आपका अगला सवाल है, एकांकी सम्राट कहा जाता है। तो फ्रेंड्स किसको एकांकी सम्राट कहा जाता है, इसके ऑप्शन को देखते हैं। देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया था राम कुमार वर्मा, मोहन राकेश, सेठ गोविंद दास, हरिकृष्ण प्रेमी। इस प्रश्न का राइट आंसर था आपका राम कुमार वर्मा। आपका अगला सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स पेपर में कि वीर गाथा काल के कवि हैं। तो ऑप्शन था भूषण, केशवदास, चंद्रबरदाई, घनानंद। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था चंद्रबरदाई। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये है। अगला सवाल दसवें नंबर का पूछा गया था, घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक है। ऑप्शन था मोहन राकेश, राहुल सांकृत्यायन, डॉक्टर धर्मवीर भारती या अज्ञेय। तो फ्रेंड्स जो घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक हैं राहुल सांकृत्यायन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ब होगा। आपका अगला सवाल, तो फ्रेंड्स इस प्रश्न पत्र को देख सकते हैं कि आपका ऑब्जेक्टिव में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, हास्य रस का अस्थायी भाव है, तो इसका राइट आंसर होगा हास्य। हास्य का, हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है फ्रेंड्स? हास्य होता है। आपका अगला सवाल है, उपमा के कितने अंग होते हैं? तो फ्रेंड्स उपमा के आपके चार अंग होते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार। उपमा के चार अंग होते हैं। आपका अगला सवाल है कि सोरठा के दूसरे और चौथे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो ऑप्शन दिया था सोलह सोलह या तेरह तेरह या चौबीस चौबीस या ग्यारह ग्यारह। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आपका तेरह तेरह। सोरठा के जो दूसरा और चौथा चरण होता है उसमें मात्राओं की संख्या कितना होता है? तेरह तेरह होता है। आपका अगला सवाल, जेठ का तत्सम होगा। तो देखिए ऑप्शन दिया कितना नज़दीक नज़दीक दिया, देख सकते हैं फ्रेंड, ज्येष्ठ दिया है, ज्येष्ठ दिया है, जेठ मास दिया है या कनिष्क दिया है। तो जेठ का तत्सम होगा ज्येष्ठ। इस प्रश्न का राइट आंसर ब होगा। देखिए फ्रेंड्स इन दोनों को साथ में देखिए, अदम एक ही लिखा है लेकिन यहाँ ठ लिखा है या ट, तो इससे आप अंतर समझ सकते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, कमल का पर्यायवाची है, तो इसका ऑप्शन दिया था पंकज, जल, नीरद, अम्बुद। इस प्रश्न का राइट आंसर था पंकज। कमल का जो पर्यायवाची होता है फ्रेंड्स कमल होता है। आपका अगला सवाल, इत्यादि में कौन सी संधि होती है? तो फ्रेंड्स इत्यादि में आपका यण संधि होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ब।
यहाँ पे देखिए आपका सत्रहवें नंबर का प्रश्न पूछा गया था कि तथा एवं में संधि विच्छेद है। आपका ऑप्शन था तथा धन एवं, तथ धन एवं, तथा धन व, तथ धन एव। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था तथा धन एव। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न पूछता पूछा था कि पठतु किस लकार का रूप है। यहाँ पे ऑप्शन था लोट लकार, लट लकार, लंग लकार, लिट लकार। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था लोट लकार। तो जो पठतु होता है वह लोट लकार के अंतर्गत आता है। अगला शब्द था, अगला सवाल था शताब्दी में कौन सा समास होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन था द्विगु, कर्मधारय, बहुब्रीहि या द्वंद्व। इस प्रश्न का राइट आंसर था द्विगु समास। समा शताब्दी में द्विगु समास होता है। आपका अगला सवाल था हस धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में रूप होगा। तो इसका राइट आंसर होगा हसतु। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके 20 जो प्रश्न पूछे गए थे वस्तुनिष्ठ थे। अब चलिए देख लेते हैं कि आपका लिखित प्रश्न जो 50 नंबर का पूछा गया था वो किस प्रकार का था। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे प्रश्न था कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपका था हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी, क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह गया रह जाएगा जो ब्रह्मांड को दो मुट्ठी अन्न दे सके, यह असंभव है। फिर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ, इसकी चमक आंखों को अंध बना। देखिए फ्रेंड्स ये आपका गद्यांश था, इसको पढ़ के आपका इसका उत्तर देना था। ठीक है, उपयुक्त उत्तर का। तो इस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में ऐसे गद्यांश दे देता है और यहाँ तीन चार क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है और इसका आंसर देना रहता है इसी गद्यांश को पढ़ के। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न को देख के आप अनुमान लगा सकते हैं कि किस प्रकार के बोर्ड के एग्जाम में पेपर आ सकता है। आपका अगला सवाल था दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पद्यांश दिया है, इस पद्य को आप पढ़िएगा ध्यान से और नीचे इसका आंसर तीन देना था। तो फ्रेंड्स देखिए ये तो आपका था दूसरे नंबर का, इसमें लिखा था अथवा, चाहे भी इसका आंसर देंगे या चाहे अथवा, दोनों में से कोई एक का आंसर देना होता है फ्रेंड्स। अथवा मतलब होता है चाहे इसको कीजिए चाहे अगले वाले प्रश्न को कीजिए, तो दोनों में से कोई एक प्रश्न आपको करना रहता है। इस प्रश्न को आप पढ़ के देख सकते हैं कि आपके हाफ ईयरली एग्जाम में कैसा पेपर आया था और इससे अनुमान लगा सकते हैं कि आपका जो 2023 में बोर्ड का एग्जाम होने वाला है उसमें कैसा प्रश्न आ सकता है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं फ्रेंड्स, कैसा प्रश्न पूछा गया था।
या आप पढ़ के उसका आंसर दीजिए। चलिए अगला प्रश्न पूछा गया था कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको आप ध्यानपूर्वक पढ़ के आप देख सकते हैं कि कैसा प्रश्न पत्र पूछा गया था। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे तीसरे नंबर का प्रश्न पूछा गया था, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। छह नंबर का पूछा गया था हाफ ईयरली में, इसको आप पढ़िए और ध्यानपूर्वक देखिए। इस न इयम नगरी विविध धर्माण, मतलब इसको आप पढ़िएगा, इस पे देखिए आधारित इसका क्या करना था आपको, संदर्भ सहित इसका अनुवाद करना था हिंदी में। ठीक है, देख सकते हैं कि सहित हिंदी में अनुवाद करना था, तो इसको पढ़ के हिंदी में अनुवाद करना था, चाहे ये वाला प्रश्न करना था, चाहे अथवा या इन दोनों में से कोई एक ही करना था आपको, दोनों में से कोई एक, दोनों नहीं करना रहता है, दोनों में से कोई एक करना रहता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपको क्या पूछा था, अगला प्रश्न था कि दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लेख लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना को उल्लेख। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का दिया था, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का आपको जीवन परिचय लिखना था और उसकी प्रमुख रचनाओं को लिखना था। देखिए फ्रेंड्स, जयशंकर प्रसाद से ज़्यादा प्रश्न पूछता है, ये ज़्यादा क्वेश्चन है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। यदि आपको बोर्ड के एग्जाम में दो तीन का याद है तो आप इसमें से किसी एक का ही लिखना रहता है जीवन परिचय। आपका अगला था, दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। ये तीन दिया है, इसके जीवन परिचय देते हुए इसकी रचनाओं का नाम लिखना था, तीनों में से कोई एक का करना था। अगला प्रश्न आपका पूछा था कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो। ठीक है, तो आपको एक श्लोक याद होना चाहिए और उसको लिखना होता है जो चार नंबर का पूछा था। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए, ये आपका संस्कृत में पूछा गया और संस्कृत में ही उसका उत्तर देना था, इसको पढ़ना था और इसका उत्तर ही संस्कृत में देना था। अगला प्रश्न आपका पूछा था कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। देखिए, विज्ञान की देन, पर्यावरण प्रदूषण, मेरा प्रिय कवि, स्वास्थ्य और शिक्षा। देखिए फ्रेंड्स, ये जो होता है ना पर्यावरण प्रदूषण, इस पे हर साल आपके बोर्ड के एग्जाम में पर्यावरण प्रदूषण पे आता रहता है निबंध लिखने के लिए। तो आप पर्यावरण प्रदूषण हुआ, दो तीन याद कर लीजिएगा, सिर्फ पर्यावरण प्रदूषण, विज्ञान और स्वास्थ्य, इससे संबंधित आप याद करके आप बोर्ड के एग्जाम में इसको लिख सकते हैं। और ये कम से कम आपका बोर्ड के एग्जाम में छः से सात नंबर का आता है। यहाँ पे बारह नंबर का दिया है, लेकिन बोर्ड के एग्जाम में छः से सात नंबर का पेपर आता है। तो फ्रेंड्स।